Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके जुलाई 2021 एडमिशन के बारे में। यदि आपने भी जुलाई 2021 सेशन में एडमिशन लिया है तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपके Exam कब होंगे। बहुत सारे स्टूडेंट का कहना है कि हमारे Exam कब होंगे। तो दोस्तों, बात करते हैं आपके Exam की। तो आपके Exam जो हैं, अगर आपने जुलाई 2021 सेशन में एडमिशन लिया है, जुलाई 2021 सेशन के जो एडमिशन है वो जून से स्टार्ट हुए थे और वही आपके जो एडमिशन है वो 15 दिसंबर तक चले थे। तो ऐसे में जिन भी स्टूडेंट्स ने जुलाई 2021 सेशन में एडमिशन लिया था किसी भी ईयरली बेस्ड प्रोग्राम में, जैसे कि आपका बैचलर डिग्री का कोई प्रोग्राम हो, B A G, B com G, B S C जी, या बी ए ऑनर्स का कोई प्रोग्राम हो, जैसे कि आपका B A Hindi honours, B A English honours, B A history honours, B A political science honours, या फिर आपका मास्टर डिग्री का कोई प्रोग्राम हो, जैसे कि आपका master of political science, master of history, master of English, master of economics, तो इन सभी प्रोग्राम के लिए आपका जो Exam है वो जून में होगा। क्योंकि आपके जो Exam होते हैं वो एक ईयर के बाद होते हैं। जैसे कि आपने जनवरी में एडमिशन लिया है तो आपके Exam दिसंबर में होंगे, और अगर आपने जुलाई में एडमिशन लिया है तो आपके Exam जून में होंगे। Students का कहना है कि हमने तो सितंबर अक्टूबर में एडमिशन लिया था तो हमारे Exam जून में कैसे होंगे। तो आपने चाहे किसी भी मंथ में एडमिशन लिया हो, चाहे आपने सितंबर में, चाहे अक्टूबर में, चाहे नवंबर में, पर आपका जो सेशन है वो जुलाई 2021 ही काउंट होगा। इसलिए आपके जो Exam है वो जुलाई 2021 सेशन के वो अभी जून में होंगे। अब Students का ये भी कहना है कि जो हमारे Exam है उसकी एग्जैक्ट डेट क्या है या हमारी डेट शीट कब आएगी, तो आपके Exam जून में स्टार्ट होंगे। ये कभी कभार लेट भी हो जाते हैं, पर आपके Exam जो है वो जून में होते हैं। जून में आपके Exam स्टार्ट होंगे और वही आपके जून जुलाई तक आपके Exam चलेंगे। इसलिए जितने भी जुलाई 2021 सेशन के बैचलर और मास्टर डिग्री प्रोग्राम के स्टूडेंट हैं तो उन सभी के जो Exam है वो जून जुलाई 2022 में होंगे। इसके बाद ऐसे Students जो किसी सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम के हैं या फिर जिनके Exam रह गए हैं या फिर कोई बैक ईयर के Exam है, तो आप उसके Exam भी अभी जून जुलाई में दे सकते हैं। इसके साथ साथ जो जनवरी 2021 सेशन के Students हैं और अभी मार्च में अपना वो Exam नहीं दे पाए, तो वो Students भी अपना Exam अभी जून जुलाई 2022 में दे सकते हैं। और जिन Students ने जुलाई 2021 सेशन में अपना री रजिस्ट्रेशन करवाया था सेकेंड ईयर या थर्ड ईयर के लिए, तो वो सभी Students भी अपना जून जुलाई 2022 में Exam दे सकते हैं। तो दोस्तों, I hope आपको समझ आ गया होगा कि जितने भी जुलाई 2021 सेशन के Students हैं तो उन सभी Students के जो एग्ज़ाम है वो जून जुलाई में लिए जाएंगे। आपके एग्ज़ाम जून जुलाई में होंगे, इसलिए आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है कि हमारे एग्ज़ाम हो गए हैं या अभी नहीं हो रहे हैं। आपके एग्ज़ाम जून जुलाई में लिए जाएंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि अभी जो है IGNOU exam ले रहा है, IGNOU में एग्ज़ाम चल रहे हैं मार्च अप्रैल के मंथ में। तो ऐसे में Students का कहना है कहीं हमारे एग्ज़ाम निकल तो नहीं गए, कहीं हमारे एग्ज़ाम रह तो नहीं गए। तो आपके एग्ज़ाम अभी नहीं हो रहे हैं, आपके जो एग्ज़ाम हैं वो जून जुलाई में होंगे। प्लस जिन Students के एग्ज़ाम गलती से रह गए हैं, जैसे कि जनवरी 2021 सेशन के जो Students हैं या फिर जुलाई 2021 सेशन के जो सेमेस्टर बेस्ड या सर्टिफिकेट प्रोग्राम के स्टूडेंट हैं, जैसे कि B C A, M C A, P G D C A, M B A या फिर M S C environmental science, जो भी सेमेस्टर और सर्टिफिकेट बेस्ड प्रोग्राम के Students हैं, तो उनके एग्ज़ाम अभी मार्च अप्रैल में होने थे, पर किसी कारणवश वो अपना एग्ज़ाम नहीं दे पाए, तो आप अपना एग्ज़ाम जून जुलाई में दे सकते हैं। तो दोस्तों I hope आपको समझ आ गया होगा कि आपको एग्ज़ाम जून मंथ में देना है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।